हेलो विवर्ज वेल्कम टू आवर यूट्यूब चैनल क्यूरेटिव अपना चैनल मैं हूँ आपका फ्रेंड ओफ हेल्थ यानि सहत का दोस्त आप मुझे कह सकते हैं फ्रेंड ऑफ हेल्थ या सहत का दोस्त प्रोफेसर डॉक्टर अनुवर अमीर एंसारी मैं पिछले 32 सालों से मुंबई के मुंबई सेंटर में हुम्मेप्रति से इलाज कर रहा हूँ बेसिकली मेरा काम है अर्साध्य रोगों का ठीक करना और मेरा फोकस भी वही है मेरे प्राविट ट्लिनिक में अर्साध्य बीमारियों के साथ में मैं साध्य बीमारिय जो 80% लोगों को मुतासिर करती हैं मैं वो भी करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि यह साध्य बीमारिय pillow जो है जो बड़ा bulk हमारे देश के अंदर जो गरीब लोहों को इफेक्ट करता है उसके लिए कुछ रास्ता बनाएं इसलिए हमने ये चैनल बनाया यूट्यूब चैनल इसका नाम है क्यूरेटिव होमेपरती ताकि हमारा जो मिशिन है हेल्फ फॉर रॉल बाई 2030 ये कामियाब हो होमेपरती घर-घर पहुंचे इसके फाइदे घर-घर पहुंचे और सहत हर द आम लोगों तक का आम जंदर तक किस तरह से जाएं उनकी सेवा करें और देश हित में सैथ को आम करें ये जो कॉंसेप्ट रम जो दिया हेल्फ फॉर ओल ये कोई नया नहीं है 1970 से World Health Organization नहारा दिया सततर में इस पर और भी काम किया गया गवर्मेंट को इन्वाल किया गया लेकिन कहीं ना कहीं बहुत सारा इसके अंदर प्रॉब्लम्स रहा है बहुत प्रॉब्लम्स हुए इंप्लिमेंडेशन में समझने में और अब तक कि कोई उसका फाइदा हासिल नहुआ ना वो सक्सेस हुआ हमारे बूत पूर्वो प्रेजिडेंट डॉक्टर अब्दुलकलाम ने भी इंडिया विजिन 2020 में ये कहा था कि हैल्थ सेक्टर की इंपॉड़न्स सेक्टर है जिस के बाहुजिद में ये सक्सेस्फोल नहीं हुआ क्या हुजए है कबी आपने सोच है हम ये कंपॉजिड पे पहुचे है कि जो भी नारा रह था उसका जो बज़ था ed्लोपेति एलोपेति के जरेए हम वह करना चा रहतें जो अलोपेति कुबही कर नहीं सब्सक्राइंος उसका कॉस्टिंग बहुत ज्यादा है, खर्चा बहुत ज्यादा है, जो एकोनोमिकल एंपाउर्मेंट के बाद में, 90 के बाद में, 92 के बाद में, जो बुतपुर वो प्रदान मंत्री नरसेमा राओ और मनुवान सिंग जी उनके जो मिनिश्र थे उन्होंने जो डेवल्प्म जो हुआ, वो अमीरों को हुआ, गरीब हो को नहीं हुआ, तो हमारा मक्सद यह है, कि एक ही रास्ता है, जिसे गांदी जी ने कहा था कि हम अपना आने के बाद में, हम हमारे देश की जो हेल्थ व्यवस्ता को सुदार सकते हैं, वो है नेश्रल साइन्सेस, नेश्रोपिती, हुमेपिती, जिसके बार में हुनोंने कहा, कि एट नेवर फिल्स, और हमने भी यही देखा हमारे बत्तिस साल अजुरबा में, कि एट नेवर फिल्स, तो किस तरह से हुमेपिती के जरीए हम हमारे देश की सेवा कर सकते हैं, देश हित में, किस तरह से हुमेपिती को लगा स सकते हैं हमारे पास में दोस्तों एक पूरा फूरा निटवर्क है कोशिश कर रही है आईश मिनिस्ट्री के जरी है बहुत बड़ीया काम कर रही है लेकिन क्या प्राइवे सेक्टर में हम लोग चुप चाप बैटना हमारा मुनासिब है क्या आपकी जिम्यदारी नहीं है क्या पूरे गाउं में शेहर चोड़े शेहर में शोड़े दियात में बसे उनके जरीये उनको इन्वाल करकर के जो है हम जो है एक हेल्थ मिशिन पूरा हम लोग हासिल कर सकते हैं तो इसलिए कि यह यूटोपिक कोई फॉरमॉला नहीं है कि जो पॉसिबल नहीं है एक आइडियल practical रास्ता है जिससे इस्तिमाल करके हमें जो हमारा जो मिशिन हम कर सकते हैं उसमें अगर जिन्दगी ने साथ दिया तो हो सकता हम क्या कामियाब होंगे अगर नहीं तो हम चाहते हैं कि ये पूरा सिलसिला हमारे बात कोई और लेकर चले और घर घर तक का सहत पहुंचा है और होमेपिति को पहुंचा है क्योंकि होमेपित्री ये खुद सिर्फ एक मातर विकल्प है होमेपित्री जिसके जरी हम ये हासिल कर सकते हैं क्योंकि Allopathy के अंदर cost wise और जो limitations जो है उसके उसके जरी हम वो हासिल नहीं कर पाते हैं तो दोस्तों कंदे से कंदा मिलाईए साथ चलिए लोगों तक साथ लीजे लोगों को लोगों तक बात पहलाईए और ये health for all by 2030 जो है इसको कामियब बनाई है मैं उम्मीद करता हूँ कि तमाम governmental agencies non-governmental agencies NGOs private sectors corporates और आप हम सब मिलकर अगर ये करेंगे तो ये नामुम्किन बिल्कुल नहीं है तो तयार हो जाए हमारे सफर के लिए health for all by 2030 through homeopathy बहुत बहुत शुक्रिया हमारे YouTube channel आप शेर किजिए आपके दोस्तों के साथ में आपके जानने और के साथ में और इस बात को आम किजिए ताके घर बेटे किस तरह से आप सहथ से नजरीक आ सकते हैं बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू जय हिंद अगर आपको अपनी बीमारी का इलाज जानने के लिए आप हमारे नंबर पर फोन भी कर सकते हैं